नमस्ते मित्रों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का मेरे YouTube channel Tarun sir पर। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये प्रोग्राम पैटर्न का बनाना सिखाऊंगा java में नेस्टेड लूप का यूज़ करते हुए। सो गाइज, ये जो पैटर्न है इसमें हमें सबसे पहले आई को आइडेंटिफाई करना है। मैंने आइडेंटिफाई करने का तरीका बताया था। स्टार्टिंग को चेक कीजिए, फिक्स है that means ये आई नहीं है, एंडिंग भी फिक्स है, ये भी आई नहीं है। तो आई क्या है? आई ये है बीच वाली लाइन five four three two and one. अब देखिए, जब आई का मान फाइव है एक भी स्पेस नहीं है, आई का मान फोर होने पर एक स्पेस है, आई का मान थ्री होने पर दो स्पेस है, आई का मान दो होने पर तीन और आई का मान एक होने पर चार स्पेसेस प्रिंट हो रहे हैं। जो प्रिंटिंग स्टार्ट हो रही है हमेशा फर्स्ट लूप की, वो वन से स्टार्ट हो रही है, आई पे खत्म हो रही है। एंड जो सेकंड लूप की प्रिंटिंग है, मतलब जो जे का मान प्रिंट करवाएगा सेकंड लूप, उसमें आई माइनस वन से स्टार्ट हो रहा है, वन पे खत्म हो रहा है। तो आइए कोड करना स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। इसके लिए मैं स्टार्ट कर रहा हूँ सबलाइम टेक्स्ट को। नाउ जो एग्जिस्टिंग फाइल मेरी ओपन है उसको मैंने बंद किया एंड java फोल्डर पे मैंने राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करके न्यू फाइल क्रिएट कर दी, पैटर्न 24.java नाम से इस फाइल को मैं सेव कर दे रहा हूं। फाइन गाइज, नाउ इस क्लास को क्रिएट किया मैंने pattern 24, public static void main, main function हमने जनरेट कर दिया। नाउ द वेरिएबल क्रिएट किए आई एंड जे। सबसे पहले आई का लूप हमने सेटअप किया इक्वल टू फाइव से, कहां तक चलाना था, i greater than equal to one तक, i minus minus. Now space का लूप हमने सेटअप किया जे इक्वल टू फाइव से, j greater than i, j minus minus, and इसमें हमने प्रिंट करवा दिया एक स्पेस। सिमिलरली दूसरा हमने लूप सेटअप किया जिसको हमने शुरू किया। अब देखिए हमें क्या प्रिंट करना है वो पैटर्न हम देख लेते हैं साइड में रख के। सो, जो स्टार्टिंग हो रही है वो हमेशा कहाँ से कर रहे हैं स्टार्टिंग, हम वन से खत्म कर रहे हैं आई पे। सो, जो जे का मैंने फर्स्ट लूप स्टार्ट किया, ये चालू किया मैंने वन से, खत्म कर दिया less than equal to I पे, जे प्लस प्लस किया। इसके बाद में सो, यहां हमने प्रिंट करवा दिया किसको, जे को।
सिमिलरली जो अदर हाफ है वो हमेशा स्टार्ट हो रहा है कहाँ से, आई माइनस वन से। तो j equal to I minus one से हमने स्टार्ट किया, j greater than equal to one, j minus minus and print करवा दिया हमने यहाँ पे j को। <coughs> सॉरी, इसके बाद में हमने लाइन चेंज कर दी system dot out dot print L N का यूज करके। Now guys एक एक स्टेप को समझ लेते हैं हम। सबसे पहले देखिए आई का मान क्या है हमारे पास, पाँच। कंडीशन चेक हुई I greater than equal to one है क्या, ये कंडीशन ट्रू है। लूप में आया जे इक्वल टू फाइव से j greater than I, J का मान पाँच, आई का मान पाँच, जे ग्रेटर देन आई की कंडीशन फॉल्स, स्पेस एक भी प्रिंट नहीं हुआ। जे के सेकंड लूप पे गया जो वैल्यू प्रिंट कराने का काम कर रहा है, जे इक्वल टू वन से j less than equal to I तक प्रिंट करेगा, यानी एक से लेके पाँच तक गिनती प्रिंट करेगा। सो ये वन टू थ्री फोर फाइव तक प्रिंट हो गया। Then जे का मान छः होगा, छः होते ही j less than equal to I की कंडीशन हो जाएगी फॉल्स, लूप से बाहर आएगा। जे इक्वल टू सेट होगा आई माइनस वन, आई कितना था पाँच, पाँच माइनस एक कितना हो गया है चार। <clears throat> Now j greater than equal to one की कंडीशन चेक हुई, फोर प्रिंट हो गया। फिर जे माइनस माइनस, जे का मान तीन, कंडीशन चेक हुई j greater than equal to one true है, थ्री भी प्रिंट हो गया। इस तरीके से टू एंड वन भी प्रिंट हो जाएगा। फिर जे माइनस माइनस होगा, जे का मान जीरो, जीरो पे j greater than equal to one की कंडीशन हो जाएगी फॉल्स। ठीक है गाइज, now इस जे के लूप से बाहर आएगा, न्यू लाइन प्रिंट करेगा, वापस ऊपर जाएगा, आई माइनस माइनस, आई का मान घट करके पाँच से अब हो जाएगा चार। कंडीशन चेक हुआ I greater than equal to one true है, जे इक्वल टू पाँच सेट हुआ। कंडीशन चेक हुई जे बड़ा है क्या आई से, ये कंडीशन ट्रू है क्योंकि आई चार है, जे पाँच है, एक स्पेस प्रिंट हो जाएगा। फिर जे माइनस माइनस होगा, जे का मान चार, चार होते ही जे ग्रेटर देन आई की कंडीशन फॉल्स। जे के लूप से बाहर आया, सेकंड लूप पे गया, जे इक्वल टू वन से j less than equal to I, तो आई का मान चार है तो वन टू थ्री फोर प्रिंट हो जाएगा। Then जे प्लस प्लस हुआ, जे का मान पाँच, कंडीशन चेक होगी j less than equal to I, condition false, loop से बाहर आ गया। थर्ड लूप पे गया जे के, j equal to I minus one, I कितना था चार था, चार माइनस एक हो गया तीन हमारे पास। कहाँ तक चल रहा है, j greater than equal to one तक चल रहा है, तो तीन से एक तक प्रिंट कर देगा। फिर जे माइनस माइनस होगा, जे का मान हो जाएगा जीरो, कंडीशन चेक हुई j greater than equal to one, ये कंडीशन फॉल्स, लूप से बाहर आया, लाइन चेंज कर दी, वापस ऊपर गया, आई माइनस माइनस, आई का मान घट के तीन, कंडीशन चेक हुई I greater than equal to one है क्या, ट्रू है, लूप में आ गया। जे इक्वल टू फाइव से जे ग्रेटर देन आई, तो जे का मान पाँच है, जे ग्रेटर देन आई की कंडीशन ट्रू, एक स्पेस, फिर जे माइनस माइनस होगा यहाँ पे, जे का मान घट के चार, जे ग्रेटर देन आई की कंडीशन ट्रू है क्योंकि आई का मान है हमारे पास तीन और जे का मान है हमारे पास चार, तो दूसरा स्पेस भी आ गया यहाँ पे। Now J minus minus, J का मान तीन, तीन होते ही जे ग्रेटर देन आई की कंडीशन फॉल्स, लूप से बाहर गया, सेकंड लूप पे आया, जे इक्वल टू वन से j less than equal to I, तो वन से लेके थ्री तक प्रिंट हो जाएगा, वन टू थ्री। फिर जे प्लस प्लस हुआ, जे का मान चार, कंडीशन चेक हुई j less than equal to I है क्या, ये कंडीशन फॉल्स।
जे के थर्ड लूप पे आया, j equal to I minus one. So I का मान तीन था, तीन माइनस एक हो गया दो, दो से लेके एक तक चलेगा तो टू और वन प्रिंट हो जाएगा। Then जे माइनस माइनस हुआ, जे का मान जीरो, कंडीशन चेक हुई, j greater than equal to one है क्या, ये कंडीशन हो गई फॉल्स। Now loop से बाहर आया, न्यू लाइन प्रिंट करी, वापस ऊपर गया, आई माइनस माइनस, आई का मान घट करके रह गया दो। अब कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to one है क्या, ट्रू है। जे इक्वल टू फाइव से जे ग्रेटर देन आई, मतलब फाइव फोर थ्री, तीन बार चलेगा, तीन स्पेस आ जाएंगे। फिर जे का मान घट करके होएगा दो, दो पे जे ग्रेटर देन आई की कंडीशन फॉल्स क्योंकि आई भी दो है। जे के लूप से बाहर आया, सेकंड लूप पे गया जे के, जे इक्वल टू वन से j less than equal to I, I का मान क्या है हमारे पास अभी दो है, तो एक से लेके दो तक प्रिंट हो गया। Then जे का मान हुआ तीन, तीन पे j less than equal to I की कंडीशन फॉल्स, लूप से बाहर आ गया। J equal to I minus one, I का मान था अपने पास दो, दो माइनस एक हो गया एक, j greater than equal to one तक चला तो वन प्रिंट कर देगा। फिर जे माइनस माइनस, जे का मान जीरो, कंडीशन चेक हुई, j greater than equal to one है क्या, ये कंडीशन फॉल्स, लूप से बाहर आ गया, न्यू लाइन प्रिंट करेगा, वापस ऊपर जाएगा, आई माइनस माइनस, आई का मान घट के रह गया अब एक, कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to one है क्या, ट्रू है। जे इक्वल टू फाइव से जे ग्रेटर देन आई तक, मतलब फाइव फोर थ्री टू, चार बार चलेगा, चार स्पेस आ जाएंगे। फिर जे माइनस माइनस होगा, जे का मान one, j greater than I की कंडीशन हो गई फॉल्स, लूप से बाहर आएगा। जे इक्वल टू वन से j less than equal to I, तो वन प्रिंट करेगा। फिर जे का मान बढ़ के टू, टू पे j less than equal to I की कंडीशन फॉल्स, लूप से बाहर गया। तीसरे लूप पे आया, j equal to I minus one, one minus one हो गया जीरो, जीरो बड़ा या बराबर है क्या वन के, नहीं है, लूप से बाहर आ गया, कंडीशन फॉल्स हो गई है। न्यू लाइन प्रिंट करी, वापस ऊपर गया, आई माइनस माइनस, आई का मान घट के हो गया जीरो। अब कंडीशन चेक हुई, I greater than equal to one है क्या, ये कंडीशन फॉल्स हो गई, तो लूप अपना चलना बंद हो जाएगा। ये हमारा पैटर्न प्रिंट हो जाएगा। आइए इसको एग्जीक्यूट कर लेते हैं। एग्जीक्यूट करने के लिए सबलाइम टेक्स्ट की विंडो में राइट क्लिक किया, open containing folder. Now Windows Explorer जो हमारा ओपन हुआ, इसकी एड्रेस बार में हमने टाइप किया C M D and java c pattern twenty four dot java, इसे हमने किया कंपाइल। कोई एरर होगी तो एरर शो होगी, कोई एरर नहीं है। रन करवाया जावा पैटर्न 24, ये आउटपुट आ गया एंड I think यही आउटपुट हमें चाहिए था, राइट। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये जो पैटर्न का प्रोग्राम है आप लोगों को समझ आया होगा। कोई भी डाउट अगर रह जाता है तो इस वीडियो पर कमेंट करके, या मेरा व्हाट्सअप नंबर है double seven four two eight one double seven double seven, इस नंबर पर मैसेज करके आप अपने डाउट मुझसे क्लियर कर सकते हैं। गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आया और मेरे चैनल से यदि आप प्रोग्रामिंग सीख पा रहे हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप अपने जूनियर्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ मेरे चैनल को, मेरे इन वीडियोस को शेयर करें ताकि वो लोग भी प्रोग्रामिंग आसानी से सीख सकें।
गाइज फेस्टिव सीजन है, एंजॉय कीजिएगा, सेफली एंजॉय कीजिएगा, खूब सारे पटाखे फोड़िए, मिठाई खाइए, एंजॉय कीजिए, खुशियाँ बांटते रहिए। Once again thanks for watching this video guys, thanks a lot, have a nice day.